एक बार की बात है, मछलियों का एक व्यापारी नदी के करीब ही अपने आलीशान बंगले में रहता था। उसके दो बड़े प्यारे लेकिन बहुत ही नटखट बेटे थे। एक बार उसने घाट पर बेकार पड़ी अपनी कुछ नावों को पेंट कराने का सोचा। इसके तहत उसने अगले दिन सुबह सुबह बाजार से एक पेंटर को बुलवाया। व्यापारी ने उसे नाव दिखाई और कुछ काम समझाकर अपने धंधे पर निकल गया। जब वो दोपहर को लौटा तो घर पर भारी भीड़ देखी। वो ये देखकर बहुत घबरा गया। उसके दोनों बेटे काफ़ी देर से गायब थे और बहुत खोजने पर भी नहीं मिल रहे थे। रो रो कर बच्चों की माँ की हालत बहुत खराब हो गई थी। तभी व्यापारी को पेंटर का ख्याल आया। वह उस स्थान पर गया जहां वो नावें पेंट कर रहा था। पेंटर अपना काम करके जा चुका था। व्यापारी ने देखा उसने जितनी नावें पेंट करने के लिए दी थीं उसमें से एक नाव अब नहीं थी वहां पर। व्यापारी के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो समझ गया कि उसके दोनों बेटे ही नाव लेकर नदी में चले गए हैं। उसने फौरन कुछ नाविकों और गोताखोरों को इकट्ठा किया और अपने बच्चों को खोजने के लिए नाव पर सवार हो गया। अभी तो वो कुछ ही दूर गया था, उसे दूर से एक नाव आती हुई दिखाई दी। थोड़ा करीब आने पर साफ हो गया कि ये उसकी ही नाव थी और उसमें बैठे उसके दोनों बेटे सुरक्षित थे। व्यापारी ने गहरी सांस ली, तेजी से नाव उनकी तरफ लेकर के चला गया। अपने पिता को देख बच्चे डर गए, क्योंकि उन्हें पता था कि बिना किसी से पूछे उन्हें नाव ले जाने की अनुमति नहीं थी। डरते डरते वे अपने पिता के करीब आए। पिता ने उन्हें डांटने के बजाय गले से लगा लिया। किनारे पर बच्चों की माँ और अड़ोस पड़ोस के बहुत से लोग उनका इंतजार कर रहे थे। बच्चे नाव से उतरते ही माँ से लिपट गए। सभी के जाने के बाद व्यापारी बच्चों की नाव के करीब आया और गौर से देखने लगा। इसके बाद उसने फौरन एक आदमी को पेंटर को लाने के लिए भेजा।
जब रास्ते में पेंटर को इस घटना का पता चला, वो काफ़ी सहम गया। उसे लगा, हो न हो बच्चों के नदी में जाने का इल्ज़ाम उसी पर लगाया जाएगा और उसे इसकी सजा भी जरूर मिलेगी। पेंटर डरते डरते व्यापारी के सामने पहुंचा। उसे देखते ही व्यापारी ने प्रश्न किया, तुमने आज क्या-क्या काम किया? जी, आपने जो नावें दिखाई थीं, मैंने बस उन्हें रंगने का काम किया। पेंटर थोड़ा हिचकिचाते हुए, डरते हुए, सहमते हुए बोला, तुम्हारी मजदूरी कितनी हुई? व्यापारी ने पूछा। जी, मात्र पाँच सौ रुपये, पेंटर ने डरते हुए जवाब दिया। व्यापारी अपनी कुर्सी से उठा और उसे गले लगाते हुए बोला, नहीं भाई नहीं, तुम्हारी मजदूरी पाँच सौ रुपये नहीं बल्कि पचास हजार रुपये है। और ऐसा कहते हुए उसने पेंटर के हाथ में पाँच सौ रुपये की गड्डी रख दी। पेंटर और वहाँ मौजूद सभी लोग हैरत से व्यापारी को देखने लगे। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये क्या हो रहा है। आखिर व्यापारी ऐसा विचित्र व्यवहार क्यों कर रहा है। इससे पहले कोई कुछ पूछता, व्यापारी ने सभी को संबोधित करते हुए कहा, आप लोग सोच रहे होंगे मैं ऐसा विचित्र व्यवहार क्यों कर रहा हूँ और पाँच सौ रुपये के काम के पचास हजार रुपये क्यों दे रहा हूँ। ऐसा मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि दोनों बेटों की जान बच गई। दरअसल वे जिस नाव को लेकर नदी में गए थे उसमें एक छोटा सा छेद था, मगर नाव को पेंट करते वक्त इनकी मतलब पेंटर की नज़र उस छेद पर पड़ी और इन्होंने बिना किसी से पूछे अपने आप उस छेद को भर दिया, जबकि ये न इनका काम था और न इन्होंने इसके कोई पैसे मांगे। अगर इन्होंने निस्वार्थ भाव से ये जरा सा काम नहीं किया होता तो शायद मैं आज अपने दोनों बेटों से हाथ धो चुका होता।
उन्हें खो चुका होता। मैं अब इनका जीवन भर आभारी रहूँगा। मैं अब जीवन भर के लिए इनका ऋणी हो गया हूँ और ये छोटी सी रकम इनकी अच्छाई के सामने एक मामूली सा तोहफा है मेरी और मेरे परिवार की तरफ से। ऐसा कहते हुए व्यापारी ने अपनी बात को पूरी की और वहाँ उपस्थित सभी लोग पेंटर के सम्मान में तालियाँ बजाने लगे। दोस्तों, वे कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती जो एक आम इंसान को महान बनाती है, बल्कि वे छोटी-छोटी चीज़ें होती नहीं जो हमें महानता तक ले जाती हैं। आज की इस दुनिया में जब ज़्यादातर लोग सिर्फ अपना फ़ायदा देखकर काम करते हैं, पेंटर का एक छोटा सा निस्वार्थ काम कितना महान बन गया। इस कहानी से सीख लेते हुए हमें नेक काम करने के छोटे से छोटे अवसर को भी गंवाना नहीं चाहिए और खुद से ऊपर उठकर इस दुनिया को संवारने का प्रयास करना चाहिए। तुम्हें अपनी जान से बढ़कर चाहते हैं, ये कहने वाले तो बहुत मिले होंगे। तुम्हें अगर क्या कभी किसी को देखा है अपने हिस्से का निवाला भी बिना तुम्हें खबर किए चुपके से तुम्हारी थाली में डालते हुए जो अक्सर किया करती है, वो सिर्फ माँ होती है, क्योंकि वो निस्वार्थ रूप से तुम्हें प्यार करती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और इस कहानी में मेरे साथ बने रहने के लिए आप सबका हृदय से धन्यवाद। और आप सबको जय हिंद दोस्तों।